ॐ इन्द्रं वर्धन्तु अप्तुरः कृण्वन्तो विश्व आर्यम् अपघ्नन्तो अरावणः। Arya Samaj Gharaunda के इस चैनल के सभी दर्शकों को मेरा हार्दिक हार्दिक प्रणाम। मैं Anjali Arya आज आप लोगों के बीच में अपने कुछ विचारों को साझा करना चाहती हूँ, जिनकी वर्तमान समय में मैं महत्ती आवश्यकता समझती हूँ। जैसा कि आप लोगों ने कई बार विद्वानों के मुखारविंद से और सोशल मीडिया के माध्यम से या अन्य अन्य लोगों के माध्यम से ये सुना है कि हमारा जो भारतवर्ष है वो कई प्रकार की विशेषताओं को धारण किए हुए हैं। यहाँ पर हर दृष्टि से यदि देखा जाए तो एक नहीं अनेक विद्वानों ने इस बात को माना है कि ईश्वर ने अपनी संपूर्ण सौंदर्य को अगर किसी कोने में बिखेरने का कार्य किया है, किसी भूमि पर उड़ेलने का कार्य किया है, तो वह भूमि भारतवर्ष की है। इसलिए इसे स्वर्ग भूमि भी कहा जाता है। और इतना ही नहीं, विष्णु पुराण के अंदर ये वर्णन भी आता है कि गायन्ति देवा किल गीत गानी धन्यास्तुते भारत भूमि भागे स्वर्ग पवर्गस्य च हेतुभूते भवन्ति भूयः पुरुषः सुरत्वात्। अर्थात देवतागण भी स्वर्ग लोक में इस गीत को गाते हैं कि हे प्रजापति परमात्मा, यदि हमें मानव योनि में जन्म मिले तो हमें इस भारत भूमि में ही जन्म देना, इस भारत भूमि में पैदा करना। ये कल्पना वहाँ पर इस प्रकार की देवताओं के लिए की गई है। वैसे देवता या राक्षस ये हमारी ही प्रवृत्तियों में होते हैं। हम देवत्व को धारण करें तो हम देवता कहलाते हैं, और आसुरी वृत्तियां जब हमारे अंदर जन्म लेती हैं तो कहीं ना कहीं वो असुर भी हम ही होते हैं। पर ये बहुत सुंदर कल्पना जो पुराणों में की गई है वो भारतवर्ष की गरिमा को, इसके महत्व को दर्शाती है। इसका सौंदर्य इस कारण से भी है कि यहाँ की भौगोलिक परिस्थितियाँ, यहाँ की प्राकृतिक परिस्थितियाँ यदि हम देखें तो समय-समय पर अलग ऋतुएं हमें यहाँ पर देखने को मिलती हैं जो अन्य और किसी देश में नहीं मिलती। जैसे अलग-अलग ऋतुएं अपनी विशेषताएं रखती हैं, वैसे ही भारतवर्ष के अंदर अलग-अलग मान्यताओं के लोग बड़े सम्मान के साथ, बड़े प्रेम के साथ, बड़े स्नेह के साथ निर्भय होकर के यहाँ के सभी मौलिक अधिकारों का लुत्फ उठाते हैं, लाभ उठाते हैं। और इसी विशेषता को लेकर के कई बार लोग बोलते हैं कि भारत विभिन्न धर्मों का देश है, विभिन्न मान्यताओं का देश होता है। आर्यों, मान्यताएं अनेक हो सकती हैं, संप्रदाय अनेक हो सकते हैं, मत अनेक हो सकते हैं, लेकिन वेद के अनुसार, आर्ष विद्या के अनुसार और बुद्धिजीवी विद्वानों के अनुसार और ईश्वर की व्यवस्था के अनुसार मैं ये कहना चाहती हूँ कि धर्म केवल और केवल एक होता है। और यदि हम उसके मूल में जाने का प्रयास करेंगे तो आपको लगेगा कि इस धरती के तख्ते पर अगर सबसे प्राचीन मान्यता कोई है तो वो सत्य सनातन वैदिक धर्म की मान्यता है। इस बात को संसार के सभी बुद्धिजीवियों ने स्वीकार किया है, सहर्ष इसको माना भी है और ये बात प्रमाणिक भी है। तो जो सत्य सनातन वैदिक धर्म है वो ईश्वरकृत व्यवस्था है, कोई मनुष्यकृत व्यवस्था नहीं है। ईश्वरकृत जो व्यवस्था होती है उसमें किसी के लिए किसी प्रकार का कोई पक्षपात नहीं होता। इसलिए जब हम वेद के दृष्टिकोण को पढ़ते हैं, रखते हैं, तो वहाँ पर हमें स्पष्ट पता लगता है कि मनुर्भव जनिया दैव्यम जन्म, मनुष्य बनो और दूसरों को मनुष्य बनाने का कार्य करो। और वो धर्म एक स्थापना करता है जिसको महर्षि वेदव्यास ने अपने बड़े सुंदर शब्दों में कहा है कि आत्मा नह प्रतिकूलानि परेशान न समाचरेत। जो व्यवहार आपको अपने लिए अच्छा नहीं लगता वो आप दूसरों के साथ भी न करें, ये धर्म है। पता चला जो भाईचारे के भाव को स्थापित करता है और पक्षपात रहित है, जिसमें सबके लिए एक समान सुंदर प्रार्थनाएं ईश्वर से की गई हैं, वह हमारा सत्य सनातन वैदिक धर्म है, जिसकी विशेषता में हम गाते हैं कि सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग भवेत्। हे परमात्मा, सब सुखी हों, सब निरोग हों, सब निर्भय होकर के विचरें, सबका कल्याण हो, ये प्रार्थना हम प्राय करते हैं। तो ये वैदिक सनातन धर्म के मानने वालों की परंपरा है जो वास्तविक अर्थों में धर्म को मानते हैं। लेकिन बंधुओं, दूसरी ओर आप मत संप्रदायों की व्यवस्था को उठा करके देखेंगे तो मत संप्रदाय के जो लोग हैं वो पक्षपात सहित बातों को करने वाले, अपने लिए कुछ मान्यताएं और दूसरों के लिए कुछ मान्यताओं का प्रचार प्रसार करने वाले, जिनका परिणाम वर्त वर्तमान समय में आप लोग देख रहे होंगे कि भारतीय जनता पार्टी की एक सांसद जिनका नाम नूपुर शर्मा है, उन्होंने एक बयान दिया। उस बयान के लिए तो पूरे देश में जगह-जगह पर आग लगाई गई, दंगे छेड़े गए और अपने पैगंबरों की रक्षा के लिए हाथों में तलवार लेकर के हवाओं में लहराई गई, पत्थर फेंके गए, कानून व्यवस्था को ताक पर रख करके सरकारी सिस्टम की धज्जियां उड़ाते हुए पूरे देश के अंदर जो जहरीला वातावरण बना वो पूरे विश्व ने देखा। उस बात को लेकर के जितनी भी अरब की कंट्रियां थी वो सब भारत की ओर उंगली तान करके खड़ी हो गई। नूपुर शर्मा के एक बयान में क्या कहा गया, पैगंबर जी का कितना अपमान किया गया, ये बात तो सबने देख ली और सबने आवाज उठाई कि नूपुर शर्मा को फांसी दो, गर्दन काट दो। लेकिन नूपुर शर्मा से पहले जो हिंदुत्व का अपमान किया जा रहा था, उस बात को लेकर के किसी भी देश के राजनेता ने कोई बयान जारी नहीं किया। आप विदेशों की बात तो छोड़ दीजिए, हमारे देश के अंदर जो अपने आप को देश का रक्षक बताने की बात करते हैं, उन लोगों तक ने कोई बयान उस विषय में नहीं दिया। और केवल उसी दिन नहीं, उससे पहले जो ज्ञानवापी मंदिर का मुद्दा चला, उस पर कितने मौलाओं ने आकर के टीवी डिबेट के अंदर हमारी मान्यताओं पर और सनातन धर्म की कुछ प्रथाओं पर या फिर जिसको हमारे पौराणिक भाई मानते हैं उन देवताओं पर कीचड़ उछालने का काम किया, अश्लीलता भरे शब्दों को, वाक्यों को कहने का काम किया। उनके खिलाफ कोई पत्थरबाजी, उनके खिलाफ कोई नारेबाजी, उनके खिलाफ कहीं पर किसी प्रकार का कोई आंदोलन नहीं था, न उनके बारे में किसी ने कोई बयान जारी किया। लेकिन एक बात जो इस्लामिक ग्रंथों में लिखी हुई है, जिनको अपने पक्ष के लिए मौलाना लोग हथियार की तरह इस्तेमाल करते हैं, वही बात किसी हिंदू बहन ने कह दी तो उस पर देश के अंदर इतना बवंडर खड़ा हो गया। वह बवंडर जो पता लगा चलते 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 केवल आग लगाने या पत्थर फेंकने या देश के अंदर इतना बड़ा भूचाल लाने तक सीमित नहीं रहा। उस बवंडर के लिए उदयपुर में कन्हैया लाल के एक सामान्य से व्यक्ति को अपनी कुर्बानी तक देनी पड़ी। मुझे हैरानी होती अपने सिस्टम पर कि जो व्यक्ति मोबाइल चलाना तक नहीं जानता, उसके बेटे ने एक कोई पोस्ट डाल दी जिसके लिए उस व्यक्ति को जेल में भी जाना पड़ा, परिवार वालों को जमानत भी करवा करके लानी पड़ी और अंततः उसको बार-बार धमकियां दी जा रही थी, लेकिन पुलिस प्रशासन के कानों पर चूं तक नहीं रेंगी। आज अपनी जिम्मेदारियों से पल्ला झाड़ने के लिए कोई कितनी भी बात कहता रहे, लेकिन यदि हमारा पुलिस प्रशासन अलर्ट होता और हम हिंदुओं के अंदर एकता होती, जागृति होती, तो आज कन्हैया लाल नाम का शख्स जो है वो हमारे बीच में जीवित होता। पर आप सोचो कि दिन दहाड़े उसी की दुकान में घुस करके दो लोगों ने इतनी निर्मम हत्या उस व्यक्ति की कर दी, वो व्यक्ति चला गया। आज हम उसके जाने के बाद में आंदोलन कर रहे हैं, आवाज उठा रहे हैं कि उसके मारने वालों को फांसी दी जाए। लेकिन सोचो, यही आंदोलन अगर अपने आप को हिंदू कहने वालों ने उस समय किए होते जब शिव को अश्लील कहकर के अपमानित किया था, तो शायद हमारी ताकत दिखाई देती। ये आंदोलन अगर आप लोगों ने उस समय किए होते जब उस व्यक्ति को धमकियां मिल रही थी या अन्य लोगों को धमकियां मिल रही थी, तो शायद बात कुछ और होती। इसी कमजोरी का फायदा इतिहास के पन्ने इस बात के गवाह है कि पहले से इस्लाम मत की मान्यता के लोग उठाते आ रहे हैं, आज भी वही उठा रहे हैं। कश्मीर फाइल्स नाम की पिक्चर का मुद्दा पूरे देश के अंदर उठा। अब तक वो मुद्दा ठंडे बस्ते में नहीं गया था कि उदयपुर की फाइल जो है वो खुल गई। और जो लोग कश्मीर फाइल्स को झूठा बताते थे, कुछ नेता संसद के अंदर खड़े होकर के हंसते थे और बताते थे ये तो ड्रामा है और ड्रामे का प्रचार किया जा रहा है, आज वो लोग पता नहीं कौन से बिल में जाकर के बैठ गए हैं कि जो निकल कर के वहां से बाहर नहीं आ रहे हैं और इस मुद्दे पर बोल नहीं रहे हैं। कश्मीर के अंदर जो नंगा नाच उस समय नाचा गया था, आज वो नंगा नाच की घटना उदयपुर में सब आंखों से अपनी देख रहे हैं। वो वीडियो सोशल मीडिया पर हवा की तरह तैर रही है, लेकिन वो इस पर कोई बयानबाजी नहीं करेंगे, वो इस पर कोई बोलेंगे नहीं, क्योंकि उनको पता है अगर हमने इसके विरोध में कुछ बोला तो हमारा वोट बैंक इससे कहीं ना कहीं गड़बड़ा जाएगा। और मुझे तो मेरे भाइयों डर इस बात का भी लगता है कि जिन अपराधियों को पकड़ा है, अभी तो हम मुद्दा उठा रहे हैं कि उन्हें फांसी की सजा होनी चाहिए, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो कल के उन्हीं के लिए दया याचिका लेकर के आ जाएंगे।
ये कहानी पूरी तरह से आपके सामने है, अधिक बताने की आवश्यकता नहीं है। आप न्यूज़ चैनल के माध्यम से सब कुछ देख रहे हो। मैं बस केवल आप लोगों से इतना पूछना चाहती हूँ, अगर प्रत्यक्ष देख करके भी, प्रमाण देख करके भी हम में कोई जागृति नहीं आती है, हम उससे कोई शिक्षा नहीं ले सकते हैं, तो आपको क्या लगता है कि दूसरा पाकिस्तान नहीं बनेगा या दूसरा बांग्लादेश नहीं बनेगा? भाइयों, ये स्थिति फिर से आ जाएगी, क्योंकि आज भी दूसरे लोग एक के नाम पर एक ही हैं, अपनी मान्यताओं के नाम पर एक ही हैं, अपने मत संप्रदाय के नाम पर एक ही हैं। उनका मत संप्रदाय उनको यही शिक्षा देता है, यही दीक्षा देता है। और खुले आम जब जिनको वो अपना आदर्श मानते हैं, बिट्टा कराटे जैसे लोग, हाफिज शहीद जैसे लोग, जब ये खुलेआम कहते हैं कि हम अपने मत की रक्षा के लिए, अपने पैगंबरों की रक्षा के लिए माँ की गर्दन काट देंगे, भाई की गर्दन काट देंगे, बहन की गर्दन काट देंगे, तो जरा सोचो, क्या ये गीत गाने का ठेका केवल इन हिंदुओं ने ही लिया हुआ है कि हम आपस में भाई भाई हैं? आप सोचो, उन्होंने कभी इन गीतों को नहीं गाया, लेकिन हम इन गीतों को गाते गाते हमें इतने दिन हो गए हैं और उसका परिणाम हम हर जगह से भुगतते हैं कि जिनको अल्पसंख्यक आप कहते हो, वो अल्पसंख्यक होते हुए भी दिन दहाड़े गर्दन काट रहे हैं और जो बहुसंख्यक हैं वो अपनी गर्दनें कटवा रहे हैं। तो कब तक ये गर्दन कटती रहेगी? इस पर चिंतन करने की आवश्यकता है, इस पर विचार करने की आवश्यकता है। खाली बयानबाजी से कुछ हो जाएगा, खाली आंदोलन करने से कुछ हो जाएगा तो बात बनने वाली नहीं है। ईंट का जवाब पत्थर से देना पड़ेगा। और जितनी आवश्यकता उस समय में थी जब छत्रपति शिवाजी थे, जब महाराणा प्रताप थे, जब बंदा वैरागी थे, जब गुरु गोविंद सिंह थे, उससे कहीं ज्यादा आवश्यकता आज उन विचारों की है। तो आप सोचो, अलग से कोई शक्ति अवतार लेकर के हमारी रक्षा करने वाली नहीं है। ये रक्षा हमें स्वयं करनी पड़ेगी और स्वयं रक्षा करने के लिए हमारा संगठन होना बहुत जरूरी है, क्योंकि हमारा धर्म केवल हमें गर्दन झुकाने की शिक्षा नहीं देता। हमारे सभी महापुरुष हो या देवी देवता हो, उनके हाथ में अगर शस्त्र हैं, तो शस्त्रों के साथ साथ अस्त्र हैं, तो अस्त्रों के साथ साथ शस्त्र भी हैं, शास्त्र भी हैं। तो इन दोनों चीजों को यदि हम साथ लेकर के चलेंगे तो कुछ बात बन सकती है, अन्यथा बनने वाली नहीं है। आप सोचें, विचार करें। धन्यवाद।